iPhone खरीदा और शॉर्टकट्स नहीं यूज किया तो कैसे काम चलेगा? बहुत ही बढ़िया शॉर्टकट्स लेके आया हूं आपके लिए। ये शॉर्टकट्स आपके iPhone में आपको जरूर इंस्टॉल करके यूज कर लेने चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन को सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। अब अगर आपको ऐसे कैंडिडेट हो जो रिपीटेडली सीवी सेंड कर रहा होता है, जॉब सर्च कर रहा होता है, तो ऐसे में ये शॉर्टकट आपके सीवी सेंड करने के प्रोसेस को और भी आसान बना देगा। चलिए तो सबसे पहला शॉर्टकट क्रिएट करने के लिए चलते हैं शॉर्टकट्स के ऐप में। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे एंड नेक्स्ट हम क्लिक करेंगे सर्च एक्शंस पे। यहाँ पे हमको सर्च करना है फाइल। तो फाइल सेलेक्ट करने के बाद आप जैसे फाइल पे टैप करोगे, नेक्स्ट आप यहाँ पे फाइल पे टैप करोगे एंड आपको सिलेक्ट करनी वो फाइल, फॉर एग्जांपल जो भी सीवी आपको सेंड करनी है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे मेरे पास कोई सीवी तो नहीं है, लेकिन ये पिक्चर है जो मैं अटैच कर सकता हूँ। मेरा फाइल्स का ऐप है, उसके अंदर जो भी फाइल मैं डालूंगा वो मैं यहाँ पे अटैच कर पाऊंगा। तो अगर आपने सीवी वो फाइल्स वाले ऐप में ऐड किया होगा तो आपको वहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये वाला जो फाइल है अटैच हो चुका है। नेक्स्ट मेरे को एक और कमांड यहाँ पे ऐड करना होगा, that is share file. तो शेयर जैसे मैं टाइप करूंगा मेरे को शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा एंड ऑटोमेटिकली यहाँ पे फाइल लिखा हुआ आ रहा है, जिसका मतलब ये है कि जो फाइल मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है वो ही शेयर होगा। तो that's it, ये शॉर्टकट क्रिएट हो चुका है। आइए डन पे क्लिक करते हैं एंड जैसे यहाँ पे मैं टैप करूंगा ऑटोमेटिकली ये मेन्यू ओपन हो जाएगी। मैं मेल भी कर सकता हूँ, मैसेज भी कर सकता हूँ, मैं एयरड्रॉप भी कर सकता हूँ, व्हाट्सएप कर सकता हूँ, इंस्टाग्राम पे ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने मेल सेलेक्ट किया है एंड मेल में ये वाला जो फाइल है अटैच हो चुका है। एंड ऑफकोर्स ये वाले शॉर्टकट को आप अपने होम स्क्रीन पे भी ऐड कर सकते हो। यहाँ तक कि अगर आपके पास iOS 18 है तो एक और बेनिफिट है, that is iOS 18 में यहाँ पे कस्टमाइज पे आते हैं, लॉक स्क्रीन पे आते हैं एंड जहाँ पे आपको Camera दिख रहा है वहां पे आप ये वाला शॉर्टकट ऐड कर सकते हो। फिर ये वाला शॉर्टकट हो या फिर कोई और शॉर्टकट हो, तो जितने भी शॉर्टकट्स मैं आपको बताऊंगा इनमें से अगर एक भी शॉर्टकट आपको होम स्क्रीन पे डालना है तो यहाँ पे आके आप सिलेक्ट कर सकते हो उसको। अब iPhone में नोट्स लेना है तो बहुत ही काम की चीज, लेकिन हर बार आपको नोट्स का ऐप ओपन करना पड़ेगा, न्यू नोट क्रिएट करनी पड़ेगी एंड वहां पे जाके आप जो भी टाइप करना चाहते हो कर सकते हो। लेकिन यही चीज हम ऑटोमेट करके इसको और भी आसान बना सकते हैं। That is dictate note करके जो शॉर्टकट है, ये शॉर्टकट आप जैसे टैप करोगे आपका नोट लेने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। एंड उसके लिए आपको चाहिए रहेगा ये वाला शॉर्टकट, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देके रखूंगा। जैसे आप इस पे टैप करोगे, welcome to my channel, do subscribe us for more. And जैसे बोलना बंद करोगे आपको आना है नोट्स में एंड जैसे नोट्स पे आप टैप करोगे आपको वो नोट दिख जाएगा जो आपने बोला था, वो आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिख जा रहा है। वैसे जब सब्सक्राइब की बात निकली है तो शॉर्टकट अगर इंटरेस्टिंग लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अब अगर आपके बॉस ऐसे हैं कि आपको मेल करते हैं, चाहते हैं कि इमीडिएटली उसका रिप्लाई आ जाना चाहिए, लेकिन हर बार यह पॉसिबल नहीं होता है। लेकिन अब शॉर्टकट्स के जरिए ये चीज़ पॉसिबल है। That is जैसे ही आपके बॉस आपको मेल करेंगे एक ऑटोमेटेड रिप्लाई उनको चला जाएगा एंड उसके लिए हम एक शॉर्टकट क्रिएट करेंगे। तो इस शॉर्टकट के लिए अगेन शॉर्टकट्स में आएंगे, इस बार हमको क्लिक करना है ऑटोमेशन पे।
एंड यहाँ पे हम क्लिक करेंगे प्लस पे। अब यहाँ पे हमको जो ऑटोमेशन क्रिएट करना है वो है ईमेल वाली कैटेगरी में, तो हम ईमेल पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे सेंडर पे टैप करेंगे तो आप फ्रॉम में आपके बॉस का ईमेल आईडी ऐड कर सकते हो। सब्जेक्ट में अगर आप स्पेसिफिकली कुछ लिखना चाहते हो लिख सकते हो। अकाउंट आप एनी अकाउंट कर सकते हो। एंड आते हैं हम रिसिपेंट में, तो रिसिपेंट में अगर आप चाहो तो आपका ईमेल आईडी आप ऐड कर सकते हो। आप नेक्स्ट रन आफ्टर कंफर्मेशन भी कर सकते हो, लेकिन मेरे केस में रन इमीडिएटली करूंगा एंड यहाँ पे टैप करेंगे नेक्स्ट पे। उसके बाद आपको टैप करना है न्यू ब्लैंक पे। यहाँ पे हम सर्च करेंगे सेंड ईमेल, जो हम सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सेंड ईमेल में हमको थोड़े से चेंजेस करने होंगे। यहाँ पे सेंड मैसेज पे क्लिक करेंगे एंड जो भी मैसेज आप लिखना चाहते हो, फॉर एग्जांपल आप लिख सकते हो नोटेड या फिर रिसीव्ड लिख सकते हो। टू रिसिपेंट्स में अगेन आपके बॉस का ईमेल आईडी आप यहाँ पे डाल सकते हो। एज सब्जेक्ट, सब्जेक्ट भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो एंड यहाँ पे हम टैप करेंगे डन पे। तो आइए सबसे पहले बता देता हूँ ये ऑटोमेशन करेगा क्या। तो व्हेन में आते हैं, जब भी सेंडर ये वाले ईमेल आईडी होगा, that is आपके बॉस का ईमेल आईडी जो होगा वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। जब भी ये सेंडर होगा, कंटेन सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हो कि अगर ये सब्जेक्ट हो तो ही आपको रिप्लाई करना है, या फिर इसको आप ब्लैंक भी रख सकते हो। एडिशनल फिल्टर्स मैंने अपना अकाउंट ऐड कर दिया है, रिसिपेंट में एनी रिसिपेंट कर दिया, आप अपना ईमेल आईडी भी डाल सकते हो। तो जब भी ये कंडीशन सॉल्व होगी तब होगा ये कि यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेंड हो जाएगा एक ईमेल एंड उस ईमेल में लिखा होगा नोटेड रिसीव्ड। तो सिंस ये एक ऑटोमेशन, आपको कुछ मैनुअल इसको करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली जब भी ये ईमेल आएगा ये रिप्लाई ऑटोमेटिकली चला जाएगा उस रिसिपेंट के पास। नेक्स्ट जो शॉर्टकट है उसका नाम है Action Menu shortcut. अब हर बार हमारे iPhone में हमको कभी Camera ऑन करनी होती है, कभी कोई फ्लैश लाइट ऑन करना होता है, अलग-अलग जगहों पे वो फंक्शन जाके ढूंढना पड़ता है। लेकिन ये Action Menu एक ही आइकन है, उस आइकन पे क्लिक करके आप मल्टीपल फंक्शंस को सिलेक्ट कर सकते हो। तो इस शॉर्टकट को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे प्लस में आएंगे, सर्च एक्शंस करेंगे एंड हमको सर्च करना है चूज फ्रॉम मेन्यू। तो यहाँ पे आपको चूज फ्रॉम मेन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा एंड वन एंड टू में आप जो भी लिखना चाहते हो आप लिख सकते हो। For example in my case मैं लिख रहा हूँ flash light and second option मैंने Camera लिखा है। आप ऐड न्यू करके और भी ऑप्शंस ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि ये दो ऑप्शंस पे कैसे आपको काम करना है। जो भी एडिशनल ऑप्शंस आप करोगे वो कर सकते हो। यहाँ पे सर्च एक्शंस में आएंगे एंड फ्लैश लाइट में आएंगे, सेट फ्लैश लाइट करेंगे एंड यहाँ पे इसको हम लॉन्ग प्रेस करके ड्रैग करके फ्लैश लाइट के नीचे रख देंगे। सेम आते हैं Camera के लिए, सर्च एक्शन करेंगे, यहाँ पे हम ओपन Camera कर लेते हैं एंड इस वाले फंक्शन को भी लॉन्ग प्रेस करके Camera के नीचे रख देंगे। अब मोड में आने के बाद आप सिलेक्ट कर सकते हो, आपको सेल्फी चाहिए, वीडियो चाहिए, आइए वीडियो सिलेक्ट कर लेते हैं एंड इसको करते हैं डन। अब एवरी सिंगल टाइम आप जब भी इस शॉर्टकट को रन करोगे आपको पूछा जाएगा आपने दो ऑप्शन सिलेक्ट किए तो आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे।
आप मल्टीपल ऑप्शन यहाँ पे ऐड कर सकते हो। इन my case मैंने फ्लैश लाइट एंड Camera किया है। जैसे मैं फ्लैश लाइट पे टैप करूंगा आप देख सकते हो यहाँ पे फ्लैश लाइट ओपन हो चुकी है। अगेन टैप करेंगे, इस बार हम Camera सिलेक्ट करेंगे एंड जैसे Camera सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हो Camera भी ओपन हो गई एंड वीडियो मोड में भी आ चुका है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया iOS 18 का बेनिफिट यही है कि आप इन दोनों ऑप्शंस को भी चेंज कर सकते हो। तो अगर आपको सिर्फ दो ही ऑप्शंस मिल रहे हैं Camera एंड फ्लैश लाइट, तो ये शॉर्टकट आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो एंड फिर आप जैसे लॉक स्क्रीन पे होंगे वो शॉर्टकट रन करके आप मल्टीपल ऑप्शंस यहीं से रन करवा सकते हो। तो एक ही आइकन पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल सकते हैं एंड सिर्फ दो ऑप्शन पे डिपेंड करने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपके पास पावर है shortcuts का। अब कोई भी वेबसाइट से सारे पिक्चर्स अगर आपको डाउनलोड करने हैं तो आप एक एक करके तो जरूर कर ही सकते हो, लेकिन जरूरत कहाँ है जब आपको shortcuts का पावर मिल जाता है। तो एक शॉर्टकट है जिससे उस वेबसाइट पे जितने भी इमेजेस है वो सब एक साथ डाउनलोड हो जाएंगे एंड आपके फाइल्स में जाके सेव कर सकते हो उसको। अब ये वाला शॉर्टकट मैं ऑलरेडी क्रिएट कर चुका हूँ, इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जहां पे टैप करके ये वाला शॉर्टकट आप डाउनलोड कर सकते हैं आपके फोन में। लेकिन आइए बता देता हूं कि ये वाला शॉर्टकट करेगा क्या, जिसका नाम है get web images. So for example यहाँ पे सफारी में आते हैं एंड यहाँ पे एप्पल की वेबसाइट पे आपको बहुत सारे पिक्चर्स दिख रहे हैं। अब मैं एक एक करके इन पिक्चर्स को तो डाउनलोड कर ही सकता हूँ, लेकिन मेरे को ये चाहिए कि इस वेबसाइट पे जितने भी पिक्चर्स है वो सब एक साथ डाउनलोड हो सके एंड उनको मैं सेव कर सकूँ मेरे फाइल्स में। तो ये वाले वेबसाइट पे आएंगे, यहाँ पे एरो पे टैप करेंगे एंड यहाँ पे मेरे को शॉर्टकट ढूंढना है which is get web images. इसके ऊपर हम टैप करेंगे, ऑलवेज अलाउ करेंगे, एक ही बार आपको ऑलवेज अलाउ करना होगा। जैसे आप इसको अलाउ करोगे यहाँ पे जितने भी पिक्चर्स होंगे वो सब आ जाएंगे। नेक्स्ट आपको ये करना है कि यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है, तो जो भी आपका मन करे इमेज सेव करना है, फोटोज में डालना है, फाइल्स में डालना है, नोट्स में डालना है, आपका पर्सनल चॉइस रहेगा। हम सेव इमेज पे जैसे टैप करेंगे तो ये जो पिक्चर है अब मेरे फोटोज में जाके सेव हो गया होगा। आइए दिखा देता हूँ, ये फोटोज है एंड ये वाला पिक्चर यहाँ पे मेरे को दिख रहा है। ऑफकोर्स अगर मल्टीपल पिक्चर्स होंगे इस वाले वेबसाइट पे तो आपको राइट साइड ड्रैग करना है बाकी सारे पिक्चर्स के लिए। तो इनमें से एक भी शॉर्टकट ने आपकी लाइफ को ईजी बनाया है तो आपको सिर्फ इतना ही करना है, लाइक करना है इस वीडियो को, शेयर करना है, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उसे भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहो ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।